हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है। देखिए आज मैं बताऊंगी फ्रंट पार्ट का बहुत अच्छा लुक और बहुत फिनिशिंग के साथ। तो चलिए हम कपड़ा लेंगे। कॉटन के कपड़ा है, बिना अस्तर का है। इसका लंबाई है देखिए सोलह इंच है, क्योंकि नीचे हम मोड़ लेंगे एक्स्ट्रा कपड़ा को। साढ़े दस इंच का चौड़ाई है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ से हम ढाई इंच गले का चौड़ाई लेंगे, तीन इंच शोल्डर लेंगे, आर्म होल छः इंच का है और ऐसे बक्स बना करके डेढ़ इंच पे गोलाई देंगे। हाफ इंच बाद में हम छांट लेंगे ब्लाउज सिलने के बाद। इसे पिन से हम सेट कर देंगे। गले का लंबाई साढ़े छः इंच है और इसे भी ऐसे बक्स बना करके सेप दे देना है। तो यहाँ देखिए ऐसे सेप देना है गहराई के साथ। यहाँ देखिए हम साढ़े आठ इंच पे फिटिंग का मार्क लगा लेंगे। दो इंच इसमें कपड़ा ज़्यादा है सिलाई के लिए। साढ़े बारह इंच का लंबाई लेकर मार्क लगा लेंगे बेल्ट के लिए। यहाँ सीधे लाइन हम खींच लेंगे। एक इंच आगे की तरफ हम ले लेंगे, हाफ इंच आर्म होल की तरफ, पाँच इंच यहाँ से और दो इंच इसमें हम देखिए दो इंच का ऐसे टक्स डालेंगे। आप यदि ज़्यादा पफ बनाना चाहते हैं, लंबाई इसका तीन इंच है, ज़्यादा पफ के लिए ढाई इंच कपड़ा ले लीजिए। एक इंच यहाँ से हम मिला लेंगे हुक और आई के तरफ से, आर्म होल की तरफ से हाफ इंच है। ऐसे गोलाई का शेप दे देना है और तीन इंच पे मार्क लगा लेंगे। इसको ऐसे शेप देना है, यहाँ मिला देना है और यहाँ देखिए फिटिंग का मार्क लगा लेंगे। यहाँ फिटिंग का मार्क लगा करके देखिए दो इंच पे हम मार्क लगा करके ऐसे गोलाई दे देंगे। और यहाँ देखिए हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा और टक्सी के पास कम हो जाएगा ऐसे। और यहाँ भी कम करते हुए हाफ इंच ऊपर ज़्यादा कपड़ा लेंगे सिलाई में। अब गले के कपड़े को निकाल देना है। देखिए ऐसे कट करके इसमें दोनों पल्ले हैं फ्रेंड्स, तो ऐसे कट कर देना है। फ्रंट पार्ट में हम सिलने के बाद यहाँ पर हाफ इंच हम छांट लेंगे आर्म होल को। और यहाँ से देखिए बेल्ट को हम अलग कर देंगे cutting करके ऐसे। साइड से ज्वाइंट है तो इसे कट कर देना है। पिन को निकाल कर दोनों पल्ले को ऐसे सेट करके हाथ से ऐसे मिला करके ऊपर से ऐसे करके मार्क मिला लेना है। और यहाँ पर हम लाइन ऐसे खींच लेंगे। जो भी मार्क है हमारा दोनों पल्ले में परफेक्ट बैठेगा।
तो देखिए हो गया। बेल्ट का जिस तरह हम निकाले हैं उस तरह सेट करके इसको भी हम ऐसे अलग कर देंगे और ऐसे मिला करके मार्क लगा लेंगे। तो चलिए जो हम टक्स डालेंगे, जो मार्क है उसी पर हम सिलाई लगा लेंगे। फिर एक बार बता रही हूँ कि आपको यदि ज़्यादा पफ चाहिए बड़ा साइज़ का तो आप कपड़ा बढ़ा करके यहाँ पर हाफ इंच ले लेना है टक्स में, तो ज़्यादा पफ बनेगा। हम दो इंच का रखे हैं। और यहाँ देखिए जो गोलाई है तो हम गोलाई के साथ साथ इसको यहाँ पर कपड़ा कम करके टक्स डालेंगे और फिर दोनों साइड हम ऐसे करके हाफ इंच कपड़ा ज़्यादा ले लेंगे ऐसे करके। जिस तरह ब्लाउज में टक्स पड़ता है उसको भी ऐसे ही हम करेंगे। देखिए तो बेल्ट को हम ऐसे जोड़ेंगे। आपके पास यदि ज़्यादा कपड़ा है तो दो बेल्ट लेकर दोनों साइड से आप सिल लीजिए। हम ऊपर से सीधे साइड में बेल्ट को रख करके ऐसे सिलाई करेंगे और जो टक्स डाली हूँ उस टक्स को हटा करके यहाँ पर सिलाई करना है। टक्स नहीं सिलाई में आना चाहिए, नहीं तो पफ हमारा नहीं निकलेगा। देखिए ऐसे, और इसको सिलाई हम ऐसे लेकर के ऊपर से चाप सिलाई लगा देंगे और जो अधिक कपड़ा है उसे कट कर देंगे। अब यहाँ देखिए, यहाँ पट्टी के लिए हम कपड़ा ले लेंगे। तो यहाँ देखिए ऊपर सीधे साइड से हम ऐसे रख करके यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। बिना अस्तर का ब्लाउज है फ्रेंड्स, गर्मी आ रहा है, आप भी ऐसा बनाइए बिना अस्तर का। और ऐसे करके इस पर भी हम चाप सिलाई लगा लेंगे। इसे अंदर के साइड मोड़ करके हम एक डेढ़ इंच पे हम यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा करके पक्का कर देंगे। देखिए अब यहाँ देखिए हल्का सा हम गले को ऐसे गहराई देंगे। हुक वाला पट्टी है फ्रेंड्स। यहाँ देखिए हम ऐसे पट्टी लेकर के इसका एक कॉर्नर ऐसे मोड़ लेंगे। डेढ़ इंच से थोड़ा सा कम है फ्रेंड्स कपड़े का चौड़ाई। ऐसे तिरछा कट करके कॉर्नर मोड़ करके आप पाइपिंग बनाइए, बहुत फिनिशिंग बैठेगा। तो देखिए हम ऐसे रख करके सिलाई करेंगे। कॉर्नर इसका मोड़ लेना है ऐसे। देखिए इस तरह हम कपड़े को अपने हिसाब से ऐसे कपड़ा ले करके सिलाई कर देंगे।
यहाँ पर देखिए हम छोटा छोटा कट्स लगा लेंगे। ऐसे कट्स लगाना है कि सिलाई न कटे और ऐसे सिलाई हम लेकर के पाइपिंग बनाएंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आप तक जाए और सबसे पहले वीडियो आप देखें। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक को फॉलो ज़रूर कर लीजिए, उस पर भी बहुत अच्छा अच्छा blouse design है फ्रेंड्स। यूट्यूब और फेसबुक दोनों पर भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। ऊपर से साढ़े तेरह इंच करके यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। जो भी नीचे अधिक कपड़ा है उसे हम मोड़ करके सिलाई कर लेंगे। ऐसे आधा इंच ऊपर कपड़ा शोल्डर जोड़ने में जाएगा तो हमारा फिनिशिंग तेरह इंच का लंबाई ब्लाउज बन के रेडी होगा फ्रेंड्स। इसी तरह दूसरे पल्ले को सिल करके सेट कर लेना है। बैक पार्ट का भी बहुत अच्छा डिज़ाइन है फ्रेंड्स, उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए।
Okay bye.